वेलकम स्टूडेंट, आज हम डिस्कस करेंगे मैथ का टॉपिक क्लास टेंथ से। एंड प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने चैप्टर नाइन है उसको स्टार्ट किया था और कुछ एग्जाम्पल्स किए थे। उन्हीं एग्जाम्पल्स को आगे इंक्रीज करेंगे और एक्सरसाइज के क्वेश्चन भी स्टार्ट करेंगे। आई होप आपके जितने भी क्वेश्चन मैंने करवाए हैं वो अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। लेट्स सी आज का टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे। जो हमारे पास एग्जाम्पल नेक्स्ट है उस पर डिस्कस करेंगे। देखिए एग्जाम्पल नंबर फाइव हमारे पास है। गिवन हमारे पास क्या स्टेटमेंट में, देखिए जो हमारे पास स्टेटमेंट में गिवन है उसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को रीड आउट करते हैं। The shadow of a tower standing on a level ground is found to be forty metre longer. ठीक है, यहाँ पे हमारे पास जो है टावर की जो परछाई है उसकी परछाई से और ग्राउंड लेवल का जो डिस्टेंस है वो हमारे पास है फोर्टी मीटर। ठीक है, when the sun is altitude is thirty degree, जो सन का एल्टीट्यूड है वो हमारे पास जो है वो थर्टी डिग्री एंगल बनाता है। Then when it is sixty degree, अगर सन का एल्टीट्यूड सिक्सटी डिग्री बनता है, यहाँ पे हमारे पास जो सन का एल्टीट्यूड है वो थर्टी डिग्री है, अगर थर्टी डिग्री की बजाय वो सिक्सटी डिग्री एंगल बनाता है, देन आपको क्या करनी है, find the height of the tower. तो आपको टावर की हाइट निकालनी है। क्लियर, ये टावर है, यहाँ से सन की जो हमारे पास सन की जो रे यहाँ पे हमारे पास ग्राउंड लेवल पे अगर पड़ती है तो वहाँ पे जो एंगल बनेगा वो हमारे पास होगा थर्टी डिग्री, लेकिन जो उसकी परछाई है वहाँ से लेके और ग्राउंड लेवल तक यानी डी पॉइंट से लेके सी तक का जो डिस्टेंस है वो फोर्टी मीटर है। एंड अगर हमारे पास एंगल थर्टी की बजाय सिक्सटी बनता है तो आपको टावर की हाइट फाइंड आउट करनी है। ये तो है हमारे पास क्वेश्चन। सो देखिए सॉल्यूशन करेंगे। नाउ लेट ए बी जो हमारे पास हाइट है उसको हमने मान लिया एच। ये देखिए let A B be H metre and B C जो हमारे पास इसका डिस्टेंस नहीं गिवन है तो इसको हम मान लेंगे एक्स। इसके बाद में देखिए हमारे पास इसको हमने मान लिया X and according to question जो डी बी हमारे पास है is is forty metre longer than B C. ठीक है, बी सी से हमारे पास कितने मीटर ज़्यादा है, चालीस मीटर ज़्यादा है। ठीक है, अगर मैं टोटल डिस्टेंस की बात करता हूँ, अगर मैं डी एंड बी का टोटल डिस्टेंस की बात करूँगा तो मेरे पास क्या होगा, D B is equal to जो हमारे पास है डी सी प्लस में हमारे पास क्या होगा बी सी। तो यहाँ पे इस टाइप से हमारे पास समीशन कराएंगे एंड टोटल डिस्टेंस हमारे पास क्या होगा, this one D C is the forty and B C हमारे पास क्या है एक्स। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा फोर्टी प्लस एक्स। तो यहाँ पे हमारे पास आ गया forty plus x metre. Now we have two Right angle A B C and A B D. यहाँ पे हमारे पास दो राइट एंगल बन रहे हैं, एक तो हमारे पास ए बी सी है, सॉरी ये एक हमारे पास जो है वो हमारे पास ए बी सी है और एक हमारे पास ए बी डी है। नाउ द डिस्कस करते हैं ट्रायंगल ए बी सी पे। ए बी सी पे करेंगे हमारे पास तो हमारे पास क्या होगा, ए बी अपॉन में बी सी। यहाँ पे हम ए बी सी की बात कर रहे हैं, दिस वन, ये जो ट्रायंगल है इस पे बात करेंगे, ये हमारे पास ट्रायंगल है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या लेंगे, ए बी जो हमें निकालनी है, बी सी जिसको हमने माना है। अगर हम A B upon B C करते हैं तो एंगल हमारे पास कितने डिग्री का है, सिक्सटी का है। यहाँ पे हम देख लेंगे कि कौन सा फंक्शन हमने यूज़ किया है, H P B P and H H B, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास परपेंडिकुलर मीन पी हो जाएगा, फिर हमारे पास बी सी क्या है, बेस है, तो पी बाई बी, यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, पी बाई बी, और आप इसको राइट कर सकते हैं टेंजेंट थीटा, क्लियर। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, टेंजेंट थीटा, थीटा तो हमारे पास गिवन है sixty degree. So A B को आपने क्या मान लिया था, एच मान लिया, तो आप एच पुट करें। बी सी को आपने क्या मान लिया था, एक्स मान लिया था, तो इसको क्या पुट करेंगे, एक्स पुट करेंगे। और टेंजेंट सिक्सटी की जो हमारे पास वैल्यू वो हमारे पास क्या है, root three, according to trigonometry function table के, ठीक है। तो इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब हम यूज़ करते हैं triangle A B and D, जो कंप्लीट हमारे पास ट्रायंगल है उसको हम लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, बेस तो हमारे पास कंप्लीट हो जाएगा, फोर्टी प्लस एक्स लेंगे। देखिए यहाँ पे हमारे पास होगा triangle A B D, then tangent thirty degree is equal to A B upon में B D, then tangent thirty की value one by root three is equal to A B हमारे पास एच है और बी डी हमारे पास जो है एक्स प्लस का फोर्टी, क्योंकि हमारे पास क्या है, ये मान लिया हमारे पास जो ट्रायंगल है उसका डिस्टेंस ले रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे मेरे पास डी है, दिस वन हमारे पास बी है और ये सी है। मुझे यहाँ पे ये दिया हुआ है फोर्टी मीटर और इसको मैंने एक्स मान लिया था और टोटल मेरी डिस्टेंस है फोर्टी प्लस का एक्स, ठीक है, बी डी। यहाँ पे बी डी का जो डिस्टेंस है वो मेरे पास है फोर्टी प्लस एक्स, या फिर आप बोल सकते हैं एक्स प्लस फोर्टी, ठीक है। सो यहाँ पे हम लिखेंगे वन, अब टेंजेंट थर्टी की value one by root three and is equal to A B आपका एच है, बी डी आपके पास एक्स प्लस फोर्टी है। Now this is the equation number two. यहाँ पे फिर हम क्या कराएंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, रूट थ्री की और एच के साथ प्रोडक्ट करवाएंगे, root three and H equal to, यहाँ पे इसकी प्रोडक्ट करवाएंगे तो हमारे पास क्या होगा, एक्स प्लस का फोर्टी। सो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, देखिए ये आ जाएगा इक्वेशन फर्स्ट से, ये ये यहाँ से हमारे पास इक्वेशन फर्स्ट से क्या आएगा उसको हम देखिए, ये है हमारे पास, यहाँ से एच की वैल्यू निकालेंगे तो आपके पास आएगा root three x is equal to h, this one, ठीक है, फ्रॉम वन वी हैव। इसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको सिंप्लीफाई करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास अगर हम सोल्व करते हैं तो एच के इक्वल क्या आएगा, अगर हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, देखिए नाउ पुटिंग द वैल्यू, जो हमारे पास एच है इसकी वैल्यू को आप यहाँ पे पुट करें इक्वेशन नंबर टू में, देन आपके पास क्या हो जाएगा one by root three equal to आपके पास होगा एक्स इंटू में root three divide by x plus का forty. Now cross multiplication, cross multiply करवाएंगे तो हमारे पास क्या होगा एक्स प्लस का forty and x root three की मल्टीप्लाई रूट थ्री से करवाएंगे देन थ्री एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास होगा three x is equal to x plus का फोर्टी, फिर इसको सिंप्लीफाई करेंगे थ्री एक्स माइनस का x is equal to forty and two x is equal to forty, then आपके पास क्या आएगा twenty, x is equal to क्या आ जाएगा ट्वेंटी, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू हमारे पास ट्वेंटी है, लेकिन हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, एच की वैल्यू निकालनी है। देखिए ये हमारे पास एच है तो हम यहाँ पे रखेंगे एक्स की value this one twenty and root three, तो दिस वन हमारे पास जो है वो हमारे पास हाइट आ जाएगी। सो देखिए therefore the tower of the, the height of the tower is a root, twenty root three metre. Clear, I hope आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। लेट्स सी नेक्स्ट को एग्जांपल हमारे पास है उस पर डिस्कस करते हैं। सो हमारे पास एग्जांपल नंबर सिक्स, देखिए यहाँ पे हमारे पास जो है एग्जांपल नंबर सिक्स के अंदर जो हम ले रहे हैं, the angle of dispersion of the top and bottom of an eight metre tall building from the top of multi stored, multi storage जो हमारे पास है, यानी हमारे पास टू लेयर्स जो बनी हुई है बिल्डिंग की, this one and this one, ठीक है। अब इसके बाद में यहाँ से हमारे पास टॉप लेवल है उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। Multi storage building at are thirty degree and forty five degree respectively. यहाँ से हमारे पास दो एंगल बन रहे हैं। यहाँ पे अगर हम बात करें दिस वन, तो ये एंगल हमारा फोर्टी फाइव डिग्री है। अगर मैं यहाँ की बात करूँगा तो ये मेरे पास कितने डिग्री है, थर्टी डिग्री एंगल है। सो देखिए इसके बाद में हमारे पास find the height of the multi storage storage building and the distance between the two buildings. अब हमें डिस्टेंस भी बताना है और हाइट भी बतानी है, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास दो ट्रायंगल बनेंगे, एक तो हमारे पास बनेगा पी बी डी, तो देखिए यहाँ पे पी है, फिर हमारे पास बी है और फिर हमारे पास डी है। और इस एंगल की बात मैं करूँ तो कितने डिग्री था, थर्टी डिग्री। और अगर यहाँ पे मैं पी ए सी की बात करूँगा तो यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल है, फोर्टी फाइव डिग्री।
ये थर्टी डिग्री है, यहाँ पे आपके पास फोर्टी फाइव डिग्री है। नाउ टेक हमारे पास जो है ट्रायंगल लेंगे P B D and similarly इसी टाइप से आपके पास जो सेकंड ट्रायंगल होगी वो हमारे पास होगी P A C forty five degree. सबसे पहले हम सोल्व करते हैं पी बी डी ट्रायंगल लेंगे। राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें हमारे पास जो है देखिए पी बी डी के अंदर पी डी अपॉन में क्या लिया हमने, पी डी है अपॉन में हमने क्या लिया बी डी, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या होगा पी बाई बी यानी परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, दिस वन आप क्या बोल सकते हो इसको टेंजेंट थीटा। तो पी डी अपॉन में B D is equal to tangent, यहाँ पे एंगल कितने डिग्री का है थर्टी डिग्री का। सो पी डी अपॉन में B D equal to tangent thirty degree. अब टेंजेंट थर्टी डिग्री की value one by root three, clear. यहाँ पे बी डी का जो हमारे पास जो है वो हमारे पास डिस्टेंस कितना है देखिए यहाँ पे हमारे पास गिवन है कि जो ये हमारे पास हो जाएगा बी डी, एंगल हमारे पास गिवन है सॉरी। तो देखिए हम लिखेंगे इसको कि one by root three equal to P D upon में बी डी एंड देन आपके पास क्या होगा B D is equal to P D and root three. ये हमारे पास हो जाएगा इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। इसके बाद में now take angle P A C, P A C लेंगे ट्रायंगल तो पी सी अपॉन में ए सी, ये भी हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन में बेस है, ठीक है। ये ए सी बेस ले रहे हैं और पी सी हमारे पास हाइट है, इक्वल टू हमारे पास है टेंजेंट थर्टी डिग्री पे डिस्कस हो चुका था, फोर्टी फाइव डिग्री है, ठीक है। ये P A C forty five degree. Now P C upon में A C equal to tangent forty five degree mean one, ठीक है। तो पी सी की जो डिस्टेंस रहेगी वो हमारे पास किसके इक्वल होगी, ए सी की डिस्टेंस। बट पी सी की वैल्यू देखिए हम कैसे निकालेंगे। जो पी सी होगा उसको हम राइट करेंगे पी डी प्लस में हमारे पास क्या होगा सी डी, ठीक है। ये हमारा डिस्टेंस हो जाएगा भाई। तो यहाँ हम लिखेंगे कि पी सी अगर निकालना है तो आप लिखें P D plus C D. अब यहाँ पे ये जो हमारे पास है पी सी वो किसके इक्वल है ए सी के, तो यहाँ पे क्या रख लें पी सी की जगह पे ए सी राइट करें, ठीक है। एंड ए सी किसके इक्वल है हमारे पास बी डी के, ए सी किसके इक्वल है बी डी के हमारे पास। तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा ए बी जो है हमारे पास गिवन है eight metre, A B given है एट मीटर और ए बी किसके इक्वल है सी डी के इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम रखेंगे सी डी की वैल्यू तो हमारे पास कितनी आ गई eight metre. So now the put करेंगे सी डी या D C, P D plus का eight is equal to B D. अब यहाँ पे हमारे पास देखिए जो पी डी हमारे पास है, जो बी डी था हमारे पास वो बी डी किसके इक्वल है पी डी रूट थ्री। तो यहाँ पे हमारे पास लिखेंगे कि पी डी है वो हमारे पास पी डी प्लस में sorry eight equal to B D है, बी डी की जगह क्या पुट करेंगे, पी डी रूट थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, इस पी डी को राइट साइड में लेके जाएँगे, राइट साइड में लेके जाएँगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, देखिए ये इक्वेशन हो गई यहाँ पे इतनी इतनी एक बार, तो यहाँ पे क्या होगा P D is equal to यहाँ पे एट है प्लस का, ठीक है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा ये पी इक्वल टू एट लेंगे, ऐसे लेंगे हमारे पास कि जो इक्वेशन हमारे पास है P D is equal to eight by root three, ये, ये इक्वेशन हो जाएगी यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, जो इक्वेशन है eight by root three minus one, ये कैसे आएगा, ये हमारे पास आ जाएगा, देखिए सॉल्यूशन करेंगे इसमें, इस इक्वेशन को यूज़ करेंगे। Now we get P D plus eight is equal to B D and B D की जगह हमने यूज़ किया है पी डी, ठीक है। तो आप इसको ऐसे लिख लें, पी डी प्लस का eight equal to P D root three and P D को राइट साइड में लेके जाएँ, eight is equal to P D root three minus का पी डी। अब इसमें से पी डी क्या लेंगे, कॉमन लेंगे, तो रहेगा रूट थ्री माइनस वन, ठीक है। अब हमारे पास क्या आएगा, eight is equal to P D and into में root three minus one, then आप डिवाइड में लेके आएँगे तो क्या बनेगा, P D equal to this one, ये बनेगा भाई, ठीक है, ये बनेगा हमारे पास। अब इसको आगे सिंप्लीफाई के लिए हम क्या करेंगे, रेशनलाइजेशन। यहाँ माइनस का है बिटवीन साइन, तो हम पॉजिटिव से क्या करेंगे, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड। फिर हमारे पास क्या हो जाएगा, eight root three plus one divide by A plus B A minus B, then आपके पास क्या आएगा, थ्री एंड माइनस वन। तो आपके पास यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, थ्री माइनस वन करके टू, टू से इसको कैंसिल आउट करेंगे फोर पे। सो हमारा रिजल्ट क्या आ जाएगा, हमारा रिजल्ट आ जाएगा फोर इंटू में root three plus one metre. ये हमारे पास क्या आ गया, पी डी आ गया, ठीक है। अब मल्टी स्टोर्ड बिल्डिंग जो हमारे पास है उसकी हाइट हमें बतानी है, तो हमारे पास क्या लिखेंगे, देखिए जो एट है उसको हम प्लस करते हैं पहले, तो ये हमारे पास होगा फोर इंटू में root three plus one plus में एट, ठीक है। इसके बाद में इसको हम सिंप्लीफाई करवाएँगे तो ये आएगा हमारे पास फोर प्लस, ऐसे कर लेना फोर रूट थ्री, फिर हमारे पास प्लस फोर प्लस का एट, ठीक है। तो यहाँ पे फोर रूट थ्री प्लस का ट्वेल्व, ठीक है। फिर फोर लेंगे कॉमन हमारे पास, तो क्या आ जाएगा रूट थ्री प्लस का थ्री, ये बच गया हमारे पास भाई, ठीक है। ये आ गया हमारे पास फोर रूट इंटू में three plus root three. And the distance between जो हमारे पास रहेगा वो हमारे पास ये आपके पास, ये आ जाएगा टू बिल्डिंग इज आल्सो, जो distance between two building is also four into में थ्री प्लस है root three metre. I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। लेट्स सी नेक्स्ट क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं। Example number seven. Example number seven में हमारे पास जो है find a point on a bridge across a river the angle of dispersion of the Of the banks on opposite side of the river is, uh, river are 30 degree and 45 degree angles respectively. If the bridge is at a height of 3 meter from the banks, find the width of the river. हमें रिवर की विड्थ को बताना है, ठीक है। देखिए ये है आपका डायग्राम, इसमें ये हमारे पास ब्रिज बना हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास पी पॉइंट है और इस साइड से हमारा एंगल 30 डिग्री का बन रहा है, ये हमारा 45 डिग्री का है। हाइट उसकी कितनी है ब्रिज की, 3 मीटर है, ठीक है। हमें क्या बतानी है, विड्थ बतानी है भाई, ठीक है। तो विड्थ बतानी है तो हमारे पास ए बी है वो किसके इक्वल हो जाएगा, ये जो ए बी हमारे पास है वो किसके इक्वल होगा, ए डी प्लस में बी डी के इक्वल होगा, ठीक है। तो हमारे पास ट्रायंगल लेंगे, दो ट्रायंगल बनेंगे, एक तो हमारे पास होगा A P D and another हमारे पास क्या बनेगा, अनदर ट्रायंगल बनेगा, इसके अंदर हमारे पास पी डी एंड बी, ठीक है। तो नाउ हमारे पास जो है A B is equal to A D plus B D and angle A हमारे पास 30 डिग्री, ये हमारे पास है इस साइड, तो हमारे पास एंगल ए जो है वो 30 डिग्री है। तो हमारे पास सेम टॉपिक यूज़ करेंगे, ये ट्रायंगल यूज़ करेंगे ए पी डी में। तो हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन में क्या आएगा, बेस, यानी पी डी अपॉन में ए डी, एंगल 30 डिग्री का गिवन है, हाइट आपको गिवन है पी डी 3 मीटर। सो हम राइट करेंगे टेंजेंट 30 की जगह पे one by root three equal to P D 3 metre, A D आपको निकालनी है, यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करवाएंगे। सो 1 इंटू में A D is equal to three root three, तो यहाँ से ए डी की वैल्यू आ जाएगी। फिर हमारे पास पी बी डी लेंगे, एंगल उसका चेंज है 45 डिग्री और हाइट आपको सेम दी हुई है दोनों के अंदर, ठीक है। ये देखिए हाइट हमारे पास सेम है, एंगल 45 डिग्री है, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे P B D. Now P B D के अंदर हमारे पास क्या होगा, ए बी का जो डिस्टेंस हम लेंगे वो B D plus A D होगा, और यहाँ पे बी डी की वैल्यू जो हमारे पास है वो किसके इक्वल है, पी डी के इक्वल है। नाउ 3 प्लस में हमारे पास क्या आ जाएगा, थ्री रूट थ्री। यहाँ से हमारे पास क्या होगा, देखिए जब हम 30 डिग्री एंगल निकाल रहे थे, एंगल लिया था, तो हमारे पास A D is equal to आया थ्री रूट थ्री, तो ए डी की वैल्यू हम रख सकते हैं यहाँ पे। नाउ इसमें से क्या लेंगे, 3 कॉमन, देन आपके पास रिमेन रहेगा 3 इंटू में वन प्लस रूट थ्री, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगी, ए बी आ जाएगी, ठीक है। तो ये ए बी हमारे पास विड्थ है इसकी, ये देखिए ये विड्थ हमसे पूछी गई है। तो ए डी तो हमने पहले निकाल लिया सा, निकाल लिया था, ठीक है। फिर ए बी निकालनी है ना, तो हम क्या करेंगे, ए डी प्लस में हम क्या करेंगे, बी डी निकालेंगे। अब ए बी निकालना है तो ए डी की वैल्यू रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और जो हमारे पास ए डी है ना, वो हमारे पास किसके इक्वल है, देखिए B D, sorry B D जो हमारे पास है वो पी डी के इक्वल है। बी डी का जो डिस्टेंस है, now this distance and this distance are same, ठीक है। ये डिस्टेंस हमारे पास क्या है, सेम है। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। यहाँ पे हमारे पास width of the river 3 into में root three plus one metre. Let's see, ये हमारे पास एग्जाम्पल थे। अभी हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, A circus artist is climbing a 20 metre long rope, एक रस्सी लगा रखी है जो सर्कस करते हैं, which is tightly stretched and tied from the top of vertical pole. ये पोल है, पोल पे रस्सी बंधी हुई है, टू द ग्राउंड, ग्राउंड तक यहाँ तक रस्सी बंधी हुई है। Find the height of pole, आपको इस पोल की हाइट बतानी है, एच बतानी है। If the angle made by the rope with the ground level, जो ग्राउंड लेवल पे जो रस्सी बंधी हुई है उसका एंगल जो है वो हमारे पास 30 मीटर है और रस्सी की लेंथ हमारे पास गिवन है, ठीक है। तो हमें क्या बताना है, जो पोल लगा है उसकी हाइट बतानी है भाई, ठीक है। सो नाउ देखिए हमारे पास लेट मान लेते हैं जो ए बी हमारे पास है वो पोल है, उसको हमने ऑब्जर्व किया अकॉर्डिंग टू डायग्राम। नाउ हमारे पास ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक है, ये एच है और ये हमारे पास 20 है, फिर हमारे पास एंगल गिवन है। सिंपल क्वेश्चन है, ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक है, इसमें हम क्या लेंगे, ए बी अपॉन में डायरेक्ट आप ले लेंगे ए सी, एक ये गिवन है ये लेनी है और एक आपको निकालना है वो लेना है रेशियो में, आगे ऊपर नीचे कोई प्रॉब्लम नहीं, चाहे आप ए सी अपॉन में ए बी करेंगे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओनली फंक्शन चेंज होगा, वैल्यू आपको रखनी है, आंसर सेम आएगा, ठीक है। सो यहाँ पे हमारे पास रखेंगे triangle A B C, then A B upon में A C is equal to sine thirty. ये साइन इसलिए बना क्योंकि ए बी अपॉन में ए सी अगर मैं करता हूँ, मीन आपके पास P B P and H H B, तो ये बनेगा पी बाई एच। तो पी बाई एच के अंदर हमारे पास परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज, तो परपेंडिकुलर तो निकालना था इसलिए लिया। एच हमारे पास 20 मीटर जो रस्सी की लेंथ है वो गिवन है, तो ये बन गया हमारे पास साइन थीटा, और थीटा गिवन है कि जो रस्सी का एंगल है जिस एंगल पे बंधी हुई है वो 30 डिग्री है। नाउ साइन 30 की वैल्यू 1/2 क्रॉस मल्टीप्लाई करवाएंगे और हमारे पास ये आ जाएगा 10 मीटर, ये 20 आ जाएगा, तो देन आपके पास A B is equal to twenty by two is equal to ten metre. Now therefore height of pole is 10 metre. तो जो पोल बंधा हुआ है, जो पोल हमारे पास लगा हुआ है उसकी हाइट हमारे पास है 10 metre. Now the question number 2 जो है उस पर डिस्कस करते हैं। देखिए, a tree breaks due to the storm and the broken part bend. एक जो ट्री है वो टूट जाता है और बैंड हो जाता है, नीचे की तरफ झुक जाता है। So that the so that the top of the tree touch the ground, और जो बैंड होता है उसका जो हमारे पास टॉप होता है वो ग्राउंड पे, ज़मीन पे टच हो जाता है। And ground making an angle 30 degree with it. The distance between the foot of the tree, जो डिस्टेंस है उस ट्री का, to the point and where top of touch the ground is 8 metre, और उस ग्राउंड से उसका जो डिस्टेंस है वो 8 मीटर है। Find the height of tree, आपको ट्री की हाइट बतानी है। ये देखिए डायग्राम से क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये ट्री है, इस टाइप से हाइट उसकी गिवन है, यहाँ ए से लेके सी तक, और यहाँ से वो टूट गया है, ब्रोक हो गया है। तो ये जितनी लेंथ है ये आपकी ग्राउंड पे आके ऐसे टच करती है, और अगर वो टच करती है तो टच करती है तो उस पर एंगल बनता है थर्टी डिग्री का, और जहाँ से वो पेड़ लगा हुआ है उसका डिस्टेंस और जहाँ पे वो टच हुआ है उसका जो डिस्टेंस है वो गिवन है आठ मीटर, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको निकालनी है ए सी की हाइट, क्लियर। तो सिंपल है, अगर मेरे पास बी सी की हाइट आ जाती है और मेरे पास ए बी की हाइट आ जाती है तो दोनों को ऐड कर दूंगा तो ये वापस ए सी बन जाएगा, क्योंकि जितना ये यहाँ से टूट के नीचे गिरा है तो ये बैंड जितना हुआ है वो हाइट काउंट कर लूँ मैं, और मेरे पास बी सी की हाइट आ जाए, दोनों को मैं प्लस कर दूंगा तो टोटल हाइट आ जाएगी ट्री की। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा स्टेटमेंट। नाउ देखिए हमारे पास let A C was the original tree. A C का मतलब यहाँ से सी लिया हुआ है तो यहाँ पे ए सी हो गया ओरिजिनल ट्री जो हाइट है। Due to the storm it was broken into the two parts, दो पार्ट में बैंड हो गया, एक दिस वन, एक यहाँ पे जो बैंड हुआ है वो है। The broken part A dash, जिस ब्रोकन जो ब्रोकन पार्ट हुआ है, सॉरी जो ब्रोकन पार्ट हुआ है बैंड हुआ है, उसको नाम दिया A dash C, A dash B, ठीक है, ये बी पॉइंट है। And is make angle thirty degree, यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल बना है, thirty degree with the ground, ground के साथ में, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास एक ट्रायंगल बन रही है A dash B and C, तो हम लेंगे A dash B and C. Now the हमारे पास जो है बी सी अपॉन में लिखेंगे ए डैश सी, तो ए डैश सी के अंदर एक ये लेंगे जिसका डिस्टेंस कंफर्म हमें पता है, इसकी हाइट हम निकालेंगे, क्लियर। तो यहाँ से हमारे पास क्या होगा, बी सी अपॉन में ए डैश सी, यानी हमारे पास बी सी का मतलब हाइट है, पी परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, सेम फंक्शन टेंजेंट बनेगा, एंगल आपको गिवन है थर्टी डिग्री। देन आप वैल्यू पुट करें one by root three, B C upon में eight is equal to one by root three, cross multiply करवाएंगे तो बी सी की वैल्यू आएगी। फिर हमारे पास लेंगे जो हमारे पास ए डैश सी जो हमारे पास है ए डैश सी जो डिस्टेंस है एंड ए डैश बी, तो इक्वल टू हमारे पास क्या बनेगा कोस थर्टी डिग्री, उसकी वैल्यू रखेंगे, उसकी वैल्यू है root three by two, and जो ए डैश सी जो डिस्टेंस है वो हमारे आठ मीटर है, क्रॉस मल्टीप्लाई करवाएंगे तो आंसर आएगा sixteen by root three metre. अब हमने क्या निकाल लिया, ए डैश बी निकाल लिया, ठीक है। और हमने क्या निकाल लिया भाई, एक हमने निकाला था अभी इसके अंदर जो हमने यूज़ किया था फंक्शन को, तो हमने यहाँ से निकाल लिया था बी सी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, टोटल हाइट निकालेंगे, हाइट ऑफ ट्री, तो हमारे पास क्या करेंगे A dash B and B C को ऐड करेंगे तो टोटल हाइट हमारे पास आ जाएगी ए सी, ठीक है। सो हम लिखेंगे sixteen divide by root three and plus eight by root three, LCM लेंगे रूट थ्री एंड एट और सिक्सटीन को ऐड करेंगे ट्वेंटी फोर एंड ट्वेंटी फोर के फैक्टर करेंगे। नाउ देन हमारे पास क्या होगा, ये आपके पास टू पे जाएगा ट्वेल्व, फिर अगेन टू पे जाएगा सिक्स, फिर टू पे जाएगा हमारे पास थ्री, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास आएगा टू रूट सिक्स, ठीक है, और डिवाइड बाय आपके पास था रूट थ्री। चलो और अभी इसमें और करते हैं आगे सिंप्लीफाई, तो ये बनेगा टू इंटू में रूट थ्री लिख लो इसको, और यहाँ पे लिख लो रूट टू, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास आने के बाद में इसमें तो शायद इसमें कोई देखना ट्वेंटी फोर है ना, इसके रूट बना ले डायरेक्ट, तो ट्वेंटी फोर है और यहाँ से ओ यहाँ से फैक्ट्री कर लेते हैं, बनाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, सॉरी स्टूडेंट। देखिए ट्वेंटी फोर को हम ऐसे लिख लें जिसमें हमारे पास थ्री आता हो, यहाँ लिख लें एट इंटू में थ्री, ट्वेंटी फोर होगा। अब थ्री को लिख लें root three into root three divide by root three है ही, ये यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा हमारे पास क्या एट रूट थ्री। इतना छोड़ दोगे तब भी आपका आंसर राइट है, clear. So hence the height of tree is eight root three metre. I hope आपको क्वेश्चन सभी समझ में आ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री से हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। Thank you student.